Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं यूपी Lt Grade 2018 में जितने भी physical education से पूछे गए प्रश्न हैं उन सभी क्वेश्चंस को का हल मैं यहाँ पे करा रही हूँ। जैसा कि दोस्तों 120 क्वेश्चन है, 120 क्वेश्चंस को तीन पार्ट में डिवाइड की हूँ, 40-40 क्वेश्चन, ये पार्ट वन है। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं किसी भी राज्य के, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन पर बनाए गए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि बास्केटबॉल में न्यूट्रल जोन की लंबाई होती है तो कितनी होती है? 40 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेंसर ने व्यक्तित्व को कितने वर्गों में बांटा है? तो हर्बर्ट स्पेंसर ने व्यक्तित्व को यानी पर्सनालिटी को 6 वर्गों में बांटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा अंग प्लूरा द्वारा ढका रहता है? दोस्तों प्लूरा मेम्ब्रेन द्वारा कौन ढका रहता है? फेफड़ा ढका रहता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है, आपको कौन इसमें सुमेलित नहीं है इसको छांटना है। जैसा कि दोस्तों ए है सीसामॉइड बोन जो कि जोड़ों पर पाया जाता है, पटेला ये सही है। बी है शॉर्ट बोन जो हमारे कलाई और टखने में पाया जाता है, कार्पल और टार्सल, तो यहाँ पे शॉर्ट बोन कार्पल दिया है, यहाँ पे ये सही है। सी है फ्लैट बोन जो कि जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है हमारे खोपड़ी में, हमारे कंधे स्कैपुला में, हमारे रिब्स में, पसलियों में पाया जाता है, जहाँ जबकि यहाँ पे फ्लैट बोन दिया है, स्कैपुला यहाँ पे राइट है। डी है इरेगुलर बोन जो हमारे चेहरे और रीढ़ रीढ़ की हड्डी में पाया जाता है, यहाँ पे टार्सल दिया है इसलिए यह गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा शरीर रचना संबंधी शब्द सुमेलित नहीं है, इसमें आपको देखना है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? जैसा कि एंटीरियर सामने ये सुमेलित है, लेटरल बाहर की ओर ये भी सुमेलित है, प्रोन चेहरा नीचे यानी प्रोनाइन पोजीशन में क्या होता है, चेहरा नीचे होता है, ये भी सही है। मेडियल भीतर की ओर होता है, जबकि यहाँ पे चेहरा ऊपर की ओर दिया है, जबकि चेहरा ऊपर सुपाइन पोजीशन में होता है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी गलत सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर की प्रतिवर्ती क्रिया का नियंत्रण केंद्र होता है, तो कौन होता है दोस्तों? स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुरज्जु से प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण होता है, यानी कि प्रतिवर्ती क्रिया यानी रिफ्लेक्स एक्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दाएं अलिंद एवं दाएं निलय के मध्य स्थित कपाट कहलाता है। तो दाएं अलिंद और दाएं निलय के मध्य हृदय में कौन सा कपाट होता है दोस्तों? ट्राइकस्पिड वाल्व होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। यहीं पे बाएं अलिंद और बाएं निलय के मध्य कपाट पूछता है तो कौन हो जाता? बाइकस्पिड वाल्व यानी मिट्रल वाल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है हृदय श्वसन क्षमता यानी कि कार्डियो रेस्पिरेटरी इंड्योरेंस सबसे उत्तम किसमें मापी जाती है? तो किसमें मापी जाती है सबसे उत्तम? Harvard step test. Option number B correct होगा। नेक्स्ट है परीक्षण का प्रयोजन यानी पर्पज किसके माध्यम से मापा जाता है? किसके माध्यम से दोस्तों? जैसे कि परीक्षण के गुण होते हैं, परीक्षण मापन के गुण होते हैं कि उसमें रिलायबिलिटी होना चाहिए, वैलिडिटी होना चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी होना चाहिए, सब्जेक्टिविटी होना चाहिए एंड नॉर्म्स होना चाहिए। तो उसमें जो किस लिए बनाया गया है, किस उद्देश्य से बनाया जा रहा है, उसमें आपका वैधता होता है यानी वैलिडिटी देखा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है लंबवत कूद यानी वर्टिकल जंप द्वारा शक्ति मापने को और किस रूप में भी जाना जाता है? तो दोस्तों लंबवत कूद यानी कि वर्टिकल जंप को सार्जेंट जंप यानी सार्जेंट कूद के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्राउस वेबर टेस्ट मापता है, तो क्या मापता है दोस्तों? न्यूनतम मांसपेशी शक्ति। ठीक है, मिनिमम मस्कुलर स्ट्रेंथ को मापता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अवधिकालीनता के अंतर्गत कितने काल आते हैं? तो अवधिकालीनता के अंतर्गत तीन काल आते हैं। कौन कौन से? Preparative period, competition period, transitional period. जैसे कि दोस्तों इसके बारे में जानने के लिए आप स्पोर्ट ट्रेनिंग के Playlist में जाकर के इसके बारे में एक एक टॉपिक जान सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है समन्वय युक्ताओं को कितने प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो समन्वय युक्ताओं को सात भागों में वर्गीकृत किया गया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। दोस्तों समन्वय युक्ता के सातों भागों में पार्ट को बारे में जानने के लिए आप चैनल के स्पोर्ट ट्रेनिंग के Playlist में जाकर के strength, endurance, flexibility, speed and coordination के बारे में डिटेल में जान सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्तृत अंतराल विधि यानी एक्सटेंसिव इंटरनल मेथड में तीव्रता होती है। विस्तृत अंतराल विधि यानी ज्यादा समय की क्रिया है तो इंटेंसिटी कम होगी। ऑप्शन नंबर सी 30 से 40% होगी। जैसे कि दोस्तों जितना ड्यूरेशन यानी समय कम होगा, तीव्रता यानी इंटेंसिटी उतना ही कम होगा, और जितना ड्यूरेशन यानी कि समय ज्यादा होगा, तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी उतना ही कम होगा। दोनों में विपरीत संबंध है। ठीक है, जैसे 100 मीटर आप दौड़ दौड़ रहे हैं, यहाँ पे आपकी इंटेंसिटी यानी तीव्रता यानी स्पीड ज्यादा होगी, और मैराथन दौड़ दौड़ रहे हैं वहां पे इंटेंसिटी यानी तीव्रता बहुत कम होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल प्रदर्शन परिणाम है। तो खेल प्रदर्शन किसका परिणाम है? आपकी स्किल का, कौशल का। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगी खेलों से प्राप्त लाभ है। क्या लाभ है? ये है खिलाड़ियों के खेल प्रदर्शन को जानने में सहायक होता है। बी है खिलाड़ियों की कमजोरी को जानने में सहायक होता है। सी है खिलाड़ियों के तकनीकी कौशल के विकास में सहायक होता है। तो दोस्तों इन सभी में सहायक होता है खेल प्रतियोगिता। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंट्रास्ट बाथ में प्रयोग की जाने वाली प्रथम वस्तु क्या है? कंट्रास्ट बाथ जैसे कि दोस्तों जल चिकित्सा है, इसमें गर्म और ठंडा पानी का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले इसमें ठंडे पानी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुबड़ को और किस रूप में भी जाना जाता है? कुबड़ को यानी काइफोसिस को किस रूप में भी जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है वक्रपीठ यानी curved back. Option number D यहाँ पे करेक्ट होगा। जबकि इसमें जो घुमावदार कंधा है यानी कि जिसे राउंड शोल्डर भी कहते हैं, इसको राउंड शोल्डर जाना जाता है। और जो लेटरल बैक पार्श्व पीठ है इसको स्कोलियोसिस के रूप में जाना जाता है। पोला पीठ यानी हालो बैक को लार्डोसिस के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल से पहले की मालिश प्रतियोगिता से कितने घंटे पहले दी जाती है? तो 1 से 3 घंटे पहले। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। दोस्तों मालिश के बारे में जानने के लिए आप खेल चिकित्सा वाले Playlist में जाकर के जान सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूची 1 को 2 से आपको सुमिलित करना है और सही उत्तर की जांच करना है। जैसे कि राउंड रॉबिन किससे रिलेटेड है? प्रतियोगिता से। काइफोसिस किससे रिलेटेड है? आसन से। परकुशन किससे रिलेटेड है? मालिश से। स्टर्नम क्या है? एक हड्डी है, हड्डी से रिलेटेड है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर राउंड रॉबिन प्रतियोगिता से, परकुशन मा-, मालिश से, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक उपचार में को निम्नलिखित में से संबोधित किया जाता है। जैसा कि आप सबको पता है, शारीरिक उपचार को फिजियोथेरेपी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, 2003 विश्व कप क्रिकेट का शुभंकर क्या था? तो क्या था? डेजलर। नेक्स्ट है, आपको दोनों सूचियों को मिलाना है। जैसे कि हैंडबॉल का वजन पुरुष के लिए कितना होता है दोस्तों? 425 से 475, तो ए का 2 हो जाएगा। एंड फुटबॉल का वजन कितना होता है दोस्तों? पाँच सौ तिरपन चौवन ग्राम तक होता है। तो यहाँ पे आपका दिया है 410 से 450 ग्राम। और बास्केटबॉल का वजन कितना होता है दोस्तों? 600 से साढ़े छह सौ ग्राम। तो यहाँ पे दिया है 510 से पाँच सौ सड़सठ ग्राम मिनिमम दिया है, तो सी का थ्री हो जाएगा। वॉलीबॉल का वजन कितना होता है? 260 से 280 ग्राम, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिकेथलॉन में कुल कितने फील्ड इवेंट होते हैं दोस्तों? तो फील्ड इवेंट ज्यादा ज्यादा होता है, तो डिकेथलॉन में कुल 10 इवेंट होते हैं, दो दिन का प्रतियोगिता होता है, पुरुषों के लिए होता है, और इसमें छह फील्ड और चार ट्रैक इवेंट होते हैं। तो फील्ड इवेंट कितने होते हैं? छह होते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों। Decathlon, heptathlon, pentathlon and triathlon के बारे में जानने के लिए आप एथलेटिक वाले Playlist में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्टरनेटिंग पोजीशन इंडिकेटर एरो का प्रयोग किस खेल में होता है? तो बास्केटबॉल में होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, नौवीं एशियाई खेलों में भारत ने कितने मेडल जीते थे? तो कितने मेडल जीते थे? तेरह स्वर्ण, उन्नीस रजत, पच्चीस कांस्य। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों में सर्वप्रथम किस वर्ष भाग लिया? तो उन्नीस सौ में भाग लिया दोस्तों, जिसमें नॉर्मन प्रिचार्ड भाग लिया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। जबकि यह पूछा जाएगा कि आधिकारिक तौर पर कब भाग लिया था, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में भाग लिया था, जिसमें हॉकी में वो पहला स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट है, संतोष का नियम संबंधित है, तो किससे रिलेटेड है दोस्तों? प्रभाव के नियम से, जिसे सेटिस्फैक्शन ऑफ लॉ भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रेरणा की तकनीकी नहीं है? पुरस्कार एवं दंड ये भी है, प्रशंसा एवं निंदा ये भी है, प्रतियोगिता भी है, उपयुक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, व्यवहार की वृद्धि को कहा जाता है। जैसा कि दोस्तों व्यवहार में जब परिवर्तन होता है तो उसे सीखना कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा।
नेक्स्ट है, आधुनिक मनोविज्ञान निम्नलिखित में से किसका अध्ययन करता है? जैसा कि आप सबको पता है, आधुनिक मनोविज्ञान जो है व्यवहार का अध्ययन करता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है, वह पेशी जो सिर को घुमाती है कौन है दोस्तों? Sternocleidomastoid, splenius capitis, longissimus capitis, longissimus capitis. उपयुक्त सभी, ये तीनों हड्डियां जो हैं वो सिर को घुमाती है, घुमाने के काम में आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोरंजन का प्रकार है सक्रिय मनोरंजन, असक्रिय मनोरंजन, इंडोर क्रियाएं। जब ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है, सक्रिय मनोरंजन, असक्रिय मनोरंजन, ए और बी दोनों। नेक्स्ट है, अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई है। तो दोस्तों अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई कौन है? सार्कोमियर। कौन है? सार्कोमियर। ठीक है, जैसे कि दोस्तों अस्थि मांसपेशी की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक व संकुचनशील इकाई सार्कोमियर है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी तथा जैव रासायनिक विश्लेषण से यह पता ज्ञात हुआ है कि प्रत्येक सार्कोमियर में दो प्रकार के तंतु होते हैं, मोटे तंतु मायोसिन और पतले तंतु यानी कि एक्टिन। ये पेशियों के संकुचन में सहायक होते हैं। जबकि दोस्तों अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई क्या है? सार्कोमियर है। वहीं पे कार्यात्मक इकाई क्या होगा? संरचनात्मक इकाई क्या होगा? संरचनात्मक इकाई होगा आपका मायोफाइब्रिल। तो यहाँ पे क्या पूछा है? संकुचनशील इकाई सार्कोमियर होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, कॉफ मांसपेशी का वैज्ञानिक नाम है, तो क्या नाम है? गैस्ट्रोनिमियस। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, शरीर क्रिया विज्ञान में अध्ययन किया जाता है, तो किसका अध्ययन किया जाता है? मानव शरीर के अंगों की क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, बंद चोट के लिए प्रथम उपचार होना चाहिए। दोस्तों बंद चोट के लिए प्रथम उपचार बर्फ व ठंडे पानी से सेकना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जल चिकित्सा का हिस्सा नहीं है? वैक्स बाथ, क्रायो चिकित्सा, वर्लपूल बाथ, कंट्रास्ट बाथ। दोस्तों इसमें क्रायो चिकित्सा, वर्लपूल बाथ, कंट्रास्ट बाथ तीनों जल चिकित्सा का भाग है, जबकि वैक्स बाथ वो मोम चिकित्सा का भाग है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, खून का तरल भाग होता है, तो क्या होता है? प्लाज्मा। जो हमारे रक्त बहता है, देखते हैं जो सफेद सफेद अब पानी जैसा अलग तरल पदार्थ वो होता है, वही प्लाज्मा होता है। तो खून का तरल भाग जो होता है वो प्लाज्मा होता है। नेक्स्ट है, एक खिलाड़ी के यकृत में संचित ग्लाइकोजन की मात्रा होती है, तो कितना होता है एक खिलाड़ी के यकृत में? सत्तर से सौ ग्राम। ठीक है, सत्तर से सौ ग्राम होता है, जबकि मनुष्य में सर्वाधिक ग्लाइकोजन कंकाल मांसपेशियों में लगभग पाँच सौ ग्राम होता है।
ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में 40 क्वेश्चन एंड उसके नेक्स्ट वीडियो में 40 क्वेश्चन होगा। तो आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों अभी physical education के जितने भी सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक बचे हुए हैं उन सभी को स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूंगी। बने रहिए आप मेरे चैनल पे अपनी तैयारी को बेहतरीन करने के लिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।